उत्तरप्रदेश में ट्राफिक नियम तोड़ने पर पहले से भी जादा की पर्ची कटे भी, यानि जादा चालान कटेगा। यूपी सरकार ने 30 जुलाई को नई अधिस उचना जारी की, इसमें ट्रैफिक नियम तोड़ने पर लगने वाला जुर्माना के नई दलें बताई गई आए जानते हैं कि अब ट्रैफिक रूल्स तोड़ने पर कितना फाइन भरना होगा टू-wheeler या फोर-wheeler चलाते वक्त फोन पर बात की तो पहली बार 1000 का और दोबारा पक्ड़े गए तो 10,000 रुपे तक का जुर्माना भरना होगा नंबर प्लेट नहीं लगी है या प्लेट पर जादा कलाकारी कर रखी है तो 5-10,000 का जुर्माना लगेगा बिना सीट बेल्ट लगाए चार पहिया चलाते पकड़े गए तो एक हजार, बिना हेलमेट के टू वीलर चलाते पकड़े गए तो एक हजार का जुर्माना के साथ साथ तीन महीने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस भी सस्पेंड हो सकता है। अगर पल्यूशन कंट्रोल सर्टिफिकेट नहीं है या उसकी अवधी समाथ हो चुकी है तो दस हजार रुपे का फाइन लगेगा। ओवर स्पीड पर एक से चार हजार रुपे तक का जुर्माना है। पार्किंग नियमों का उलंगन करने पर पांसो से डेड़ हजार रुपे तक का जुर्माना है। इमर्जेंसी वाहन जैसे की एंबुलेंस या फायर ब्रिगेट की गाड़ियों को साइड नहीं दिया तो दस हजार उपे तक का जुर्माना भर नहीं हो दो पहिया वाहन पर दो से जादा सवारी होने पर एक हजार उपे का जुर्माना है तो ये थी यूबी गवर्मेंट की ट्रैफिक रूस तोरने पर चालान की बड़ी हुई तरह आपके लिए खबर लिखिये हमारे साथ ही अभिशेक ने अगर आप ये विडियो फेस्बुक पर देख रहे तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे तो हमा दी ललन टॉप मतलब आपकी खबरें पढ़ने का एक्सपीरियेंस बदलने वाली वेबसाइट यूट्यूब और फेस्बुक पर भौकाल काटने के बाद अब बारी है अप की ललन टॉप एप जो लाँच होते ही कुछ ही घंतों में बन गया था नमबर वन प्ले स्टोर से एंड्रोइड एप इंस्टॉल कीजिए और जोड़े रहिए ललन टॉप खबरों से अब एक ही जगह पर मिलेंगे पलिटिकल किस्से ललन टॉप शो चुनावी कबरेज परताल और आसान भाशा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सब से पहले पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको हैं बताने इतना ही नहीं क्रिकेट मैच का स्कोर और इलाके में मौसम का जोर भी जानिए आज ही गूगल प्ले झालड़ी से तखिकेशन गहीं कर गहीं कर लोगल आपको हैं यह कर दो किस समय कर एक दो झालग।